बिग बॉस ओटीटी थ्री कुछ दिनों पहले ही खत्म हो चुका है और अब बिग बॉस 18 को लेकर सुगबुगाहट शुरू हो गई है। फैंस की डिमांड है कि इस सीजन को सलमान खान ही होस्ट करें। वहीं कुछ कंटेस्टेंट्स का नाम सामने आया है जो अठारहवें सीजन का हिस्सा हो सकते हैं। इसके लिए बॉलीवुड की एक एक्ट्रेस का नाम भी सुर्खियों में बना हुआ है। Controversial reality show Bigg Boss का हर सीजन किसी न किसी कारण से सुर्खियों में बना रहता है। इस बार बिग बॉस ओटीटी थ्री अरमान मलिक और विशाल पांडे के थप्पड़ कांड को लेकर सबसे ज़्यादा चर्चा में रहा। वहीं इस शो के खत्म होने के बाद अब बिग बॉस 18 की चर्चा तेज हो गई है। बिग बॉस ओटीटी थ्री में कुछ एक टॉपिक ऐसे ज़रूर रहे जिनकी चर्चा पूरे सीज़न में हुई। हालाँकि इस बार सीज़न यूज़र्स को कुछ खास पसंद नहीं आया। इसकी एक वजह होस्ट सलमान खान की जगह अनिल कपूर का होना भी था। वहीं बिग बॉस के अठारहवें सीज़न के लिए कुछ नाम सामने आए हैं। हाल ही में खबर आई थी कि कृतिका मलिक शो का हिस्सा होंगे। हालाँकि ये सिर्फ़ रूमर्स हैं और उनका कंफर्मेशन आना बाकी है। वहीं अब एक बॉलीवुड एक्ट्रेस का नाम सामने आया है जो बिग बॉस 18 का हिस्सा हो सकती है। ये वो एक्ट्रेस है जिन्होंने कभी अनिल कपूर के साथ लिपलॉक सीन किया था। वो सोहेल खान की गर्लफ्रेंड तक बन चुकी हैं। हम बात कर रहे हैं एक्ट्रेस समीरा रेड्डी की। समीरा ने अनिल कपूर के साथ फ़िल्म मुसाफिर में किसिंग सीन दिया था। वो सोहेल खान के साथ मैंने दिल तुझको दिया में नज़र आ चुकी हैं, जिसमें वो उनकी गर्लफ्रेंड बनी थी। समीरा रेड्डी ने दिवंगत सिंगर पंकज उधास के एल्बम और आहिस्ता से डेब्यू किया था। हालाँकि ये म्यूज़िक एल्बम था। वहीं बॉलीवुड में उनकी पहली मूवी मैंने दिल तुझको दिया थी। समीरा अपने करियर की शुरुआत में नो एंट्री, रेस और दे दनादन जैसी फिल्म्स का हिस्सा रही।
अपने आसपास से जुड़े ऐसे ही अपडेट्स पाने के लिए देखते रहें Ambala Breaking News. हमें फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और अपने एप्पल और एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन के प्ले स्टोर से हमारी app Ambala breaking news download करें।